रामलीला मंचन के चौथे दिन सीता स्वयमवर जिसमें राजा जनक ने अपने महल में रखे शिव धनुष को तोड़ने वाले राजा के साथ सीता के साथ विवाह की घोशना नगर में कराई की जो राजा शिव धनुष को तोड़ेगा उसी के साथ सीता का विवाह होगा शिवजी के इस धनुष को तोरने के लिए बड़े बड़े राजा, पहुंचे परंतु धनुष को तोरने में विफल रहे. भगवान श्री राम के साथ आय मुनी विश्वामित्र ने महाराज दश्रत से धनुष तोरने की इजाजत मांगी, तब श्री राम ने अपने हाथों में जैसे ही धनुष को उठाया, वो तूट गया, इस दौरान यग्य में बैठे परशुराम विचलित हो गए, और वह सीध पर डायरेक्टर लक्षमी कोठियाल, प्रदीप ठाकुर, सियाराम पटेल, नवनीत वर्मा, तहल सिंग, राजेंद्र प्रसाद अंगीरा, बुद्धी प्रकाश रोहिला, रविंद्र सैनी, पीके दुबे, अभिशेक रोहिला, पूरन चंदॉला, अंशुल बिंजोला, सत संजय धीमान, सुरेश, आस्था गुप्ता, भावना, राकेश गुलेरिया, संजय वर्मा, विनीत रोहिला आदी उपस्थित रहे एमूर्चनक जल्बी बतला, यह धनवा किसने तोड़ा है, इस वरे स्प्राइमबा से, चीजता के नाता चोड़ा है एमूर्चनक जल्बी बतला, वर्मा चौपाच कर जानूगा, जितना है तेरा भाज़भा, सब उलट उलट तो जानूगा यह धनवा क्या चीज है, मैंने कहीं रण जीते हैं, मेरे सामने बड़े बड़े योधा, रण छोड़ कर पानी पीते हैं